एक मामूली सी कदकाथी, बेहद मामूली शक्ल और बेहद सादेक कपड़े, लेकिन उपलब्धी असाधारन। ये परिच्छा है संत स्वामी शिवानन्द जी का, जिन 126 साल के उमर में पदमश्री के आवोर्ड से नवाजा गया। जब स्वामी शिवानन्द जी को राश्पती भवन में पदमश्री के लिए बुलाया गया, तो उनकी सादगी को देखकर हर कोई हैरान था। वो सबसे पहले PM मोधी के पास पहुंचे और जुक कर प्रणाम किया। स्वामी जी के सादगी को देखकर PM मोधी खुद भी अपने आपको रोप नहीं पाए। और देश के PM होने के बावजूद भी उन्हें जुक कर प्रणाम किया। जब शिवानन जी राश्पती से सम्मान लेने के लिए पहुंचे तो वो महमहीम के सामने भी जुक गए। राश्पती ने भी जुक कर शिवानन जी का हाथ पकड़ कर गले लगा लिया और उन्हें पुरसकार दिया। यही तो है भारत की आत्मा और संस्कृती। शिवानन जी का ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए एक सीख है जो आज मैं जुकेगा नहीं साला पर रील बना कर फक्र मैसूस करते हैं और भूल जाते हैं अपनी जड़ो और संस्कृती को। हमारी संस्कृती मैं जुकेगा नहीं साला में नहीं हैं बलकि हर शक्स जुकेगा में हैं।